मत्रा के थाना सदर बजाद छेतर के औरंगाबाद से रातरी के दोरान अच्छानक गाइब हुए आठ वर्षिय बालक का शब नाले में पड़ा मिलने से छेतर में संसनी फैल गई क्योंकि बच्छे की हत्या का शब वहाँ डाला गया था दर्शल औरंगाबाद के मेवाती महले का रहने वाले अफजल खान का आठ वर्षिय बेटा अरहान नवास पढ़ने के वास्ते घड से निकला था तब ही वहाँ अच्छानक गायब हो गया काफी देड तक उसके बापस न लोटने पर चिंतर परीजरों ने उसकी तलाश की लेकिन आठ साल की मासूम का कुछ नहीं पता लगा सुबह होने पर उसकी लास बेराज रोड के नारे नाले में पढ़े मिलने से संसनी फैल गई वहीं उसकी मौत की सूचरा मिलने पर परिवार में आखकार मच गया गटना की ख़बर पाकर पहुंची पुलिश ने शब को पोश्ट माटम के लिए भीजा और मामले में सेफी एम सेफ नामक युवक को हिरासत में लिया गया आपको बता दे कि अरहान के पिता अफजल छे भाई हैं और औरंगवाद के शालिमार हार्डवेर के नाम शेम मशूर हैं और उनी की संस्थान में कार्पूर छेतर का रहने वाला सेफी उर्फ सैफ नामक युवक लगबग तीन महां से काउंटीट पल पर कारे रथ था सीसी टीवी फोटेज चेक करने पर पता चला की आठ वर्ष यह मासूम अरहान को सैफी अपने साथ ले गया था वहाराल पुलिस पकड़े गई युवक से पूंस्तास कर रही है हत्या की वज़ा पोश्ट मारम रिपोर्ट आने के बाद ही पता चल सकेगी इस बारे में रहान के ताव रहिस खान द्वारा जानकारी दी गई कि आपका और क्या घटना हुए तो बच्चा हिली जाता है तो रात में नमाज बगरा पंडे भी इनके साथ जाता था तो कल भी भूई बाग गया हुआ था तो नमाज पंडे तो गया नहीं है जिस बच्चे को अठा करके यहां से लेगा था तो बच्चे ने बताया था कि कि हुआ सेफ ले तो अमने फिर भी सोचा को भाड़ा होगा जमने इसकी इसकी ड्रिकोडिक मेरा थी किस आलात में क्या लेजा था जान लूए नाले में पानी में थी आदी भार थी रजाई में करा उसको बडली हुई थी जा बच्चा कपड़ा पेने हुए था पूरा कपड़ा प्रतीज होता है कि दुसकर्म हुआ उसके साथ या ऐसा कुछ हुआ है ऐसा कुछ नहीं तब क्यों ले गए आखरी उठागा क्या मालत साथ क्या होता है पोलिश बताएगा हमें पूस्तमागए अ कहा है कि पैसे वैसे कि कोई ड़ैसे आध में इसमेड में मिला उका मिलता था तक शह को समय तरब जिए नहीं पैसा के डिए परणकर पुलिसने प्रणा लिए और उस से बीड़ा और वेंश्म को ऊठाया है घृँए साथ जा रहा था लेगा